अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास प्रोग्राम है फिट हैं तो हिट हैं, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं मनोचिकित्सक डॉक्टर अमित शाह से, जिनसे हम बात करेंगे कि आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि लोगों के ऊपर भूत प्रेत जैसे साए और देवीय शक्ति या अजीब अजीब हरकतें करना शुरू कर देते हैं। इसके पीछे आखिर क्या कारण है? सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रभासाक्षी में। सर, जानना चाहेंगे कि आखिर इस थ्योरी के पीछे आपका क्या कहना है?
देखिए, ये जो आज के तारीख में भी देखते हैं हम लोग मंदिरों में होता है या अलग-अलग जगह पे भूत प्रेत की बात करते हैं या साया आने का, भगवान आने का अलग-अलग जो इस तरह के प्रभाव होता है, वो थोड़ा सा समझने के लिए हमें ब्रेन के बारे में थोड़ा समझना ज़रूरी है।
ओके।
ब्रेन के दो हिस्से होते हैं, एक कॉन्शियस ब्रेन होता है और एक अनकॉन्शियस ब्रेन होता है। ये जो कॉन्शियस ब्रेन है, इसमें यदि कोई परेशानी होती है तो वो आराम से निकल जाता है। हम शोर मचा लेते हैं, हम बोलते हैं, हम बात करते हैं दूसरे से, गुस्सा करते हैं और वो वेंट आउट हो जाता है परेशानी।
जी।
पर अनकॉन्शियस ब्रेन परेशान हो तो वो अनकॉन्शियस है तो वो हमें पता नहीं लगता है, उसके अंदर वो परेशान हो रहा है।
जी।
जब वो परेशान होता है, वो अपने तरीके से कुछ भी तरीका होता है या कुछ भी तरीका नहीं होता है, वो परेशानी को निकालने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं। बहुत बार ये होता है कि परेशान जब होता है दिमाग तो अनकॉन्शियस ब्रेन की बात कर रहे हैं, तो वो शरीर में फैला देता है। तो आपने देखा होगा बहुत बार साइकोलॉजिकल बीमारी में कोई हाथ नहीं उठा पा रहा, कोई चल नहीं पा रहा, कोई एकदम से बेहोश हो गया हो, इस तरह का चलते रहता है। किसी की यादाश्त चली गई हो, तो इस तरह से अनकॉन्शियस ब्रेन में परेशानी। और बहुत बार इस तरह की भी प्रेजेंटेशन होता है, जैसे माता आ गया है, जैसे भूत प्रेत का साया, उस तरह से अजीब अजीब व्यवहार करते रहते हैं। बहुत बार ऐसा भी होता है दौरे की तरह वो प्रस्तुत होते हैं। तो ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। जब तक हमें वो ब्रेन क्यों परेशान है वो नहीं पता लगता, तब तक ये आते रहते हैं। अब ये जो माता आना और जो अजीब अजीब व्यवहार होता है, वो अकेले जब इंसान रहता है तब नहीं होता।
सर, कई मंदिरों में भी देखा गया है उसके पीछे।
वही वही मैं बता रहा हूँ, वो होता है तो एक जगह जहाँ पर होता है जहाँ पर लोग हो देखने के लिए, दर्शक हो। और कुछ मंदिरों में, कुछ खास मंदिरों में होता है इसलिए क्योंकि वहाँ पर लोगों को पता है कि यहाँ पर होता है, और उसी वक्त जो अनकॉन्शियस ब्रेन भी है वो एक्टिवेट हो जाता है और वहाँ पर ही जिसको होना होता है वो उस तरह से प्रकट हो जाता है।
जी।
जो इंसान ज़्यादा सजेस्टेबल होता है उनमें होने में चांसेस, उनमें होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है।
जी। सर, जिस तरह से कई बीमारियाँ भी हैं जो प्रत्यक्ष रूप से साबित भी हो चुकी है, मिर्गी जैसी बीमारियाँ हैं, लेकिन उसके भी पीछे एक मिथ लोगों का मानना है, तो आप थोड़ा उन लोगों को बताइए कि मिर्गी और ये चीज़ें कोई दैवीय शक्ति नहीं है।
हम सब के ऊपर दैविक शक्ति है और ये तो नहीं है कि दैविक शक्ति नहीं है, पर ये जो चीज़ें हैं ये सारे साइंस से एक्सप्लेन किया जा सकता है और इनका क्लिनिक में भी डॉक्टर्स भी ट्रीट करते हैं। और इसमें बहुत बार ऐसे होती है, बड़ी प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम को हम नज़रअंदाज करके उसी चीज़ पे ध्यान देते हैं जो हमें दिखता है, अंदरूनी चीज़ अलग होती है। अब इसमें जो हमने देखा है सबसे मुख्य कारण जो होता है वो होता है घर बार या आसपास कुछ ना कुछ गलत हो रहा है जिससे दिमाग बहुत परेशान होता है। छोटे बच्चों में होता है तो हमें बहुत कॉन्शियस रहना चाहिए कहीं उनको गलत तरह से एब्यूज़ तो नहीं किया जा रहा है और वो बच्चा बोल नहीं पा रहा है।
ओके।
आपको पता है कि अभी तो समाज काफ़ी चेंज हो रहा है, आज की तारीख में औरतें बोल लेते हैं, पर पहले औरत आदमी के सामने या परिवार में बोल नहीं पाती थी। तो उन उस तरह के माहौल में इस तरह की प्रॉब्लम ज़्यादा होता है जहाँ पर इंसान अपने मन की स्थिति को बोल नहीं पाता है।
ओके।
तो ऐसा हो सकता है कि कुछ गलत हो रहा है घर में और वो उसको बोल नहीं पा रही या कुछ परेशानी हो रही है, मतलब माहौल में जो वो प्रकट नहीं कर पा रही, बोल नहीं पा रही, वो इस तरह से निकलता है।
जी।
फिर फिर कुछ वक्त के लिए आराम रहता है, फिर अंदर बनता है और फिर से वो प्रॉब्लम होती है। और बहुत सारे मेडिकल बीमारियां भी होती हैं, मिर्गी के रोग जैसे आपने बताया, उन सब वो सब ब्रेन में इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी के कारण होता है।
जी।
जब वो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को ठीक कर दिया जाता है तो वो ठीक हो जाता है। तो अलग-अलग कारणों से, मेडिकल कारणों से इस तरह की प्रॉब्लम्स होती है। यदि सही इलाज की जाए तो वो बार बार नहीं होगा और खाली वही चीज़ नहीं, वो जिस कारण से है उसका निवारण भी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है।
सर, जो कहते हैं डिप्रेशन, जो आपने बातें बताई कि घर में कुछ गलत हो रहा है, आजू बाजू कुछ गलत हो रहा है, ये एक डिप्रेशन का भी कारण होता है, मतलब डिप्रेशन की वजह भी बन सकता है। तो सर, कौन से ऐसे लक्षण दिखाई पड़े शुरुआत में ही, तभी हम डॉक्टर से मिलने चले आए, तो ऐसे क्या लक्षण मरीजों में दिखाई पड़ने लगते हैं शुरुआती दौर में?
देखिए, डिप्रेशन सांसारिक परेशानियों के कारण भी हो सकता है और डिप्रेशन अपने आप भी हो सकता है। डिप्रेशन एक मेडिकल बीमारी है। डिप्रेशन में जो सबसे पहले सिम्टम्स हमें दिखते हैं, इंसान का मन अच्छा नहीं रहता है, इंसान बहुत सुस्त हो जाता है, जो काम आराम से कर लेता था उसको धकेलना पड़ता है, रात को नींद में परेशानी, भूख कम हो जाता है, गुस्सा चिड़चिड़ापन बढ़ जाना, इस इसको ये कॉमन डिप्रेशन के, हल्के डिप्रेशन के सिम्टम्स वाले परेशानी है। जैसे जैसे डिप्रेशन बढ़ता है तो इंसान को अपने आप को नुकसान पहुंचाने के विचार आते हैं, दुनिया में कुछ भी अच्छा नहीं लगता, आत्मग्लानि, ये सारे सिम्टम्स होते हैं। उन उस उन सिम्टम्स में तो जब होता है तो डॉक्टर के पास आना ही चाहिए। और जो आप कोई भूत प्रेत वाले जो अजीब अजीब व्यवहार वाले जो चीज़ें होती हैं तो उसमें भी उनको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जिससे कि उसका प्रॉपर इलाज हो सके।
सर, कई लोगों का ऐसा भी मानना है कि जब ऐसी चीज़ें होती हैं, भूत प्रेत, इंसान अनकॉन्शियस माइंड में जब होता है, हरकतें जो करता है, कुछ लोग इसको ड्रामा समझते हैं और उनका मानना है कि जानबूझ के ये चीज़ की जा रही है। तो क्या आप उन मरीजों के लिए, ये क्या वो जानबूझ के करते हैं या कोई और रीज़न होता है, वो अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखो, ये मैंने शुरुआत में ही बता दिया कि ये जो है अनकॉन्शियस ब्रेन से ही होता है अक्सर, और अनकॉन्शियस ब्रेन हमारे कंट्रोल में नहीं है। कॉन्शियस ब्रेन है, कुछ लोग ड्रामा करते होंगे, वो बार बार वैसे नहीं हो सकता, पर अक्सर जो हम देखते हैं वो मरीज़ के कंट्रोल में नहीं है, वो उस माहौल, एक पर्टिकुलर माहौल में वो अपने आप उभर जाता है।
ओके सर, ये कौन-कौन से ऐसे रोग हैं जो इससे रिलेटेड हैं? जैसे आपने एक, मतलब मैंने आपको एक मिर्गी का उदाहरण दिया, इस तरह के कौन-कौन से रोग हैं इस समय अभी जिस तरह के पेशेंट में दिखाई पड़ रहे हैं? आप आप डॉक्टर हैं, आपके पास तो हज़ारों पेशेंट आते होंगे।
इस इस तरह की जो बीमारी है होती है, जो आप ये जो भूत प्रेत वाली जो आप बात करते हैं, अक्सर जो है जिसे हम आम भाषा में हिस्टीरिया बोलते हैं, ठीक है, मेडिकल टर्म में इसको हम डिसोशिएटिव डिसऑर्डर बोलते हैं। सीजर डिसऑर्डर में भी इस तरह की चीज़ें दिखती है। बहुत बार क्या कहते हैं, जिसे हम सिजोफ्रेनिया कहते हैं, उसमें भी कभी-कभी इस तरह के सिम्टम्स दिखते हैं जिसको वो लोग भूत प्रेत समझने लगते हैं।
सर अ, तो कुल मिलाकर जब ऐसी प्रॉब्लम होती है तो एक नॉर्मल पेशेंट को जो किसी से कंसल्ट नहीं कर सकता, जो किसी से बात नहीं, उसको आप क्या सजेस्ट करना चाहिए, कब डॉक्टर के पास आके मिले और किस तरह से ट्रीटमेंट ले?
यदि ख़ास तौर से इस तरह की प्रॉब्लम जो जिसमें माता आती है या अजीब अजीब व्यवहार जो मंदिरों में करते हैं, उन लोगों के लिए ख़ास तौर से जो आपकी एक्चुअल परेशानी है आपके आसपास, वो किसी भी एक अपने जिस पे आप कॉन्फिडेंस रख सकते हैं उनसे जाके डिस्कस कीजिए।
जी।
अपने आप किसी से बात करते हैं अपनी मन की बात, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा और आप काफ़ी ठीक हो जाएंगे। तो आपको फिर उस रूप में जाने की ज़रूरत ही नहीं है। क्योंकि कभी-कभी हमने ये भी देखा है मंदिर, मस्जिद और अलग-अलग जगह पे जहाँ पर ये बहुत हाँ, वहाँ पर बहुत सारा एक्सप्लॉयटेशन भी होता है, बहुत अलग-अलग तरह के अब्यूज़ भी होती है, हाँ, बहुत गलत व्यवहार भी होता है, तो उसमें एकदम नहीं फंसना है।
चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। जी। जी। पत्थर वगैरह रख दिए जाते हैं, काइंड ऑफ चीज़ें। जी। बिल्कुल। सर अ, कई बार होता है आपने परेशानी बताने की बात कही कि किसी से भी क्लोज़ से आप परेशानी बता सकते हैं। कई बार मन की चीज़ें ऐसे ही हो जाती हैं, हम तो आ, हम लोग तो आम लोग हैं, हम लोग भी कई बार अन- मन मूड स्विंग रहता है लेकिन रीज़न नहीं पता रहता है कि क्या है। तो क्या ऐसी चीज़ें भी डिप्रेशन की ओर जाने की चीज़ें हैं?
एकदम एकदम बहुत अच्छे। ये भी है, मैंने जैसे बताया था, हर बार सांसारिक कारण की ज़रूरत नहीं है परेशान होने के लिए, वो अंदर ही ब्रेन केमिकल चेंज के कारण होता है। और वो आप Psychiatrist या साइकोलॉजिस्ट के पास जाएंगे तो वो एसेस करके आपको बता सकते हैं क्या उसका निवारण है। और मुझसे आप पूछे तो डिप्रेशन की जो बीमारी है वो आज के तारीख में पाँच में से तीन इंसान को होता है, इतना कॉमन है, ठीक है।
ओके।
और आजकल जो दवाइयाँ भी है बहुत अच्छे दवाइयाँ हैं, निन्यानवे प्रतिशत लोग ठीक हो जाते हैं, कोई नींद नशे की दवाई की ज़रूरत नहीं होती।
तो सबसे अच्छी बात यह है कि ऐसी चीज़ें जब दिखाई पड़ने लगे तो तुरंत एक डॉक्टर से मिले आके और अपनी इस चीज़ को, इस रोग को दूर किया जाए।
एकदम एकदम सही बात है। प्रॉब्लम है, उसका हल भी है और तरीके से इसको हैंडल किया जाए तो आगे बार बार नहीं होना चाहिए।
सर बहुत बहुत धन्यवाद इन तमाम जानकारी के लिए आपका। तो आप लोगों ने देखा कि कैसे डॉक्टर अमिताभ शाह ने हमें बताया कि अगर इस तरह के कोई भी प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से आके मिलिए और इसका अच्छा इलाज है और मरीज बहुत जल्द इनसे ठीक भी हो जाता है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहें प्रभासाक्षी के साथ। नमस्कार।